जितने भी law students और law ग्रेजुएट्स इस वीडियो को देख रहे हैं तो शुरू से लेकर एंड तक आप वीडियो को पूरा जरूर देखना। अगर आपके मन में इच्छा है कि यार मेरे को किसी सरकारी कंपनी के अंदर, किसी पीएसयू के अंदर अपना law officer की पोस्ट चाहिए और साथ में मैंने अगर क्लैट का पोस्ट ग्रेजुएशन वाला एग्जाम मुझे नहीं देना तो क्या मैं law officer बन सकता हूं सरकारी पीएसयू के अंदर, या फिर मुझे clat pg देना मैंडेटरी है? ये जो है दिक्कत, ये जो है डाउट हर एक law स्टूडेंट के मन में होता होगा। ऐसा ही अब एक मुद्दा आया था, हाईकोर्ट ने इस मुद्दे को क्लैरिफाई करा कि यहां पर अगर किसी law स्टूडेंट को, law ग्रेजुएट को अपना सरकारी कंपनी के अंदर law officer की पोस्ट चाहिए और वो पीएसयू है, सरकारी पीएसयू है, तो वहां पर clat pg देना मैंडेटरी है या नहीं है। यहां पर दो फैसले हाईकोर्ट के द्वारा सुनाए गए थे। एक सिंगल बेंच ने अपना फैसला सुनाया था, दूसरा डिवीजन बेंच ने अपना फैसला सुनाया था अपील होने के बाद में। तो यहां पर फाइनली मुद्दा का सॉल्यूशन इस वीडियो के अंदर आपको मिलेगा कि पीजी देना जरूरी है क्लैट का पीजी या नहीं देना जरूरी है। और अगर भी जो है रिसेंटली सिंगल बेंच के जज ने जो है इसको अलाउ कर दिया था कि सारे के सारे law ग्रेजुएट्स बिना पीजी दिए, यानी कि बिना clat pg दिए अपना सरकारी पीएसयू कंपनी के अंदर ऐसा law officer की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो यहां पर बहुत बड़ा मुद्दा यहां पे बन गया था, इसी को क्लैरिफाई इस वीडियो के जरिए मैं आपको दूंगा। तो वीडियो को आप पूरी शुरू से अंत तक जरूर देखें। हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है आयुष, आप देख रहे हैं स्मार्ट एंड legal गाइडेंस। सबसे पहले यहां पे बात आती है कि clat pg देना मैंडेटरी है सभी के सभी law ग्रेजुएट्स के लिए। यहां पर एक क्वेश्चन आया था, यहां पे क्वेश्चन अराइज हुआ था, एक law स्टूडेंट था और उसने अपनी एलएलबी पूरी करी थी और 60% पे ही उसने अपनी एलएलबी पूरी करी थी, पहली बात। यहां पर दूसरा क्वेश्चन अराइज हुआ था कि वो जो 60% जिसने एलएलबी अपनी जो है लेकर आया था, एलएलबी की डिग्री, डिग्री, डिग्री जो है उसने होल्ड करके रखी थी, फिर वो अपना एलएलएम करने के लिए कोई ऐसे कॉलेज में गया था जहां पर clat pg देना मैंडेटरी है नहीं, लेकिन उसको एलएलएम तो करनी है। या देखिए आप लोग भी जानते हैं कि पूरे भारत में लिमिटेड कॉलेजेस हैं जो clat pg देने के बाद आपको पोस्ट ग्रेजुएशन यानी एलएलएम करने का आपको मौका मिल सकता है। बाकी के जो बच्चे हैं जो फेल हो जाते हैं, जो अपना एग्जाम क्लियर नहीं कर पाते, यार उनको भी तो एलएलएम करनी है, तो वो कहीं ना कहीं से तो एलएलएम करेंगे ही करेंगे, पोस्ट ग्रेजुएशन अपनी करेंगे ही करेंगे। तो ऐसे ही इस बच्चे ने clat pg दिया ही नहीं, वो डायरेक्ट किसी अपने घर के पास या कोई भी एक्स वाई जेड कॉलेज के अंदर जाके उसने एंट्रेंस एग्जाम दिया होगा, जो यूनिवर्सिटी अपना पर्सनल जो है एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाती है, और उसने वहां गया और एंट्रेंस एग्जाम दिया और अपनी एलएलएम करने लग गया। ऐसे ही अभी एक नोटिफिकेशन जारी हुई थी एनटीपीसी, जो हमारी सरकारी कंपनी है, पीएसयू है, इन्होंने बोला कि भाई हमारे को लॉ ऑफिसर्स की रिक्वायरमेंट है, हमारी एलिजिबिलिटी है कि अगर आप, आपके पास एलएलबी डिग्री है और उसमें आपके 60% है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। साथ ही में आपको, आपने जो है अपना clat pg यानी कि common law admission test post graduation वाला भी क्लियर होना जरूरी है। तो आपने अगर ये दो एग्जाम यानी कि एलएलबी की डिग्री 60% प्लस यहां पर आपने clat pg अगर दे दिया तो भाई आ जाओ और अपना एनटीपीसी के यहां पे अपना फॉर्म भर दो। आप अगर हमारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में लाई करते हो तो हम आपको पोस्ट दे देंगे law officer की अपने सरकारी पीएसयू के अंदर बैठे बैठे। बात खत्म।
अब यहाँ पर मुद्दा रेज करा उस एक्स नाम के व्यक्ति के द्वारा, law students के द्वारा, जिसके पास एलएलबी की डिग्री थी 60% के तौर पे। तो उसने हाई कोर्ट में जाके एप्लीकेशन लगाई कि जज साहब एक बात बताइए, मैंने जो है अपनी एलएलबी डिग्री साठ परसेंट पे इतनी मेहनत से अपनी अचीव करी है और मैं अपनी दूसरी जगह पे जो है एलएलएम कर रहा हूँ, तो जज साहब यहाँ पर मेरे काबिलियत को जज करने के लिए यहाँ पे मेरे को clat pg देने की मैंडेटरी क्यों बनाया गया है? भाई मुझे नहीं देना, तो मैंने अगर clat pg नहीं दूँगा तो क्या मेरे को आप अप्लाई करने से, law officer की पोस्ट को अप्लाई करने से बिल्कुल भारी कर दोगे? तो ये आप लोग बताइए, क्या ये मुद्दा law students के द्वारा जो रेज करा गया था, क्या ये मुद्दा बिल्कुल जेन्युइन था? क्या यहाँ पर क्लैट मैंडेटरी, जो clat pg मैंडेटरी अभी करा हुआ है पीएसयू में एडमिशन लेने के लिए, क्या करना चाहिए? आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है कमेंट बॉक्स के अंदर अभी के अभी बताइएगा। लेकिन यहाँ पर एक दूसरी बात आई, जो हमारा एक्स नाम के व्यक्ति ने हाई कोर्ट के अंदर सिंगल बेंच पे जो फैसला सुनाया, अपील लगाई थी, तो अपनी पिटीशन लगाई थी, तो जो सिंगल बेंच ने इसकी बात को जेन्युइन माना, हाँ यार तुम तो बिल्कुल सही बोल रहे हो, यहाँ पर तुम्हारी काबिलियत को जज करने के लिए यहाँ पर कोई नहीं होता है, और पहले एलबी डिग्री है, साठ परसेंट है, तुम अप्लाई कर सकते हो बिना clat pg दिए। बात यहीं खत्म हो गई थी। अब यहाँ पर जो है एनटीपीसी, अब एनटीपीसी यहाँ पे मैंने बता रखा है आपको पीएसयू है, यहाँ पर एनटीपीसी यहाँ पे पीएसयू है, तो सरकारी कंपनी की। अब यार एनटीपीसी वालों पे नुकसान हो गया नहीं हो गया? अब बाकी के पूरे देश के जितने भी clat pg देने वाले का जो मन बना रहे थे वो देंगे ही नहीं। अब वो देंगे ही नहीं तो जो बच्चा अपनी साठ परसेंट एलएलबी वाला करके आएगा वो सभी को आपने अप्लाई अलाउ कर दिया। आ, आप जो है आ, अपने एनटीपीसी यानी कि पीएसयू के अंदर आप अप्लाई कर सकते हो। अब सारे लोग आ जाएँगे, तो यहाँ पे दिक्कत सबसे ज्यादा किसको आएगी? एनटीपीसी वालों वालों को, यानी कि सरकारी कंपनी जो है पीएसयू, उसके ऊपर दिक्कत आ गई चूज करने में, सिलेक्शन करने में। अब एनटीपीसी वाले जो है गए अपील के अंदर। अब सिंगल बेंच की अपील कहां लगी? डिवीजन बेंच में। तो डिवीजन बेंच में, हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच में, केरला हाई कोर्ट की मैं बात कर रहा हूं, तो केरला हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच के अंदर जो है यहाँ पे अपीलेट कोर्ट के अंदर लाई करता है, तो अपील में गए। तो वहाँ पर हमारे एक सॉलिसिटर जनरल थे, सॉलिसिटर जनरल, उन्होंने पर्टिकुलर जो सिंगल बेंच जो रिलीफ ग्रांट करी थी, सिंगल बेंच ने जो रिलीफ ग्रांट करी थी वो क्या रिलीफ थी कि अब आपने अगर clat pg नहीं दिया है तब भी आप पीएसयू के law officer की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। ये single bench of Kerala high court ने ग्रांट कर दिया था। तो सॉलिसिटर जनरल ने एनटीपीसी के बिहाफ पे डिवीजन बेंच के पास यहाँ पे जो है अपील लगाई थी। अब डिवीजन बेंच के अंदर सॉलिसिटर जनरल ने ये पॉइंट रेज करे कि जज साहब एक बात बताइए, यहाँ पर केवल चौदह या पंद्रह पोस्ट आती हैं हमारे पीएसयू के law officer की वैकेंसीज के लिए। अब ये चौदह से पंद्रह लोगों को चुनने के लिए हम क्या ऑल ओवर इंडिया एक एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराएँगे? जज साहब ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो इसी बैरियर को हटाने के लिए और इतना लॉस ना हो कंपनी का, हमारे सरकार का, तो इसी बैरियर को हटाने के लिए हमने केवल इतनी सी बात रख दी कि भाई आपने अगर clat pg क्लियर कर लिया है तो आप आके law officer का एग्जाम के लिए आप हमारे को बिना एंट्रेंस एग्जाम दिए आप अप्लाई कर सकते हो। आपकी एप्लीकेशन अगर शॉर्टलिस्ट होगी तो हम आपको law officer की पोस्ट दे देंगे। सिर्फ इसीलिए क्योंकि हमारे को ऑल ओवर इंडिया केवल चौदह पंद्रह बारह पोस्ट के लिए हमें जो है all over India exam conduct कराना ना पड़े। तो जज साहब यहाँ पर जो है हमने तो कोई तरीके से इलीगैलिटी करी नहीं है, हमने तो कोई डिस्क्रिमिनेशन करा नहीं है। जो सिंगल बेंच के द्वारा जो है रिलीफ ग्रांट करी गई है कि हमने clat pg का एक मैंडेटरी प्रोविजन यहाँ पे लाई करने के बाद हमारा जो सिंगल बेंच ने बोला है कि ये तो इलीगल है, ये तो डिस्क्रिमिनेशन क्रिएट कर रहा है वगैरह वगैरह, ऐसा कुछ भी नहीं है जज साहब। हमने तो अपना तरफ से जो है पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बना रखा है। क्योंकि जज साहब एक बात बताइए, 1721 law कॉलेज है पूरे इंडिया के अंदर, सत्रह सौ इक्कीस, वन सेवन टू वन, और उसमें से केवल और केवल 23 ऐसे कॉलेजेस हैं जो कंसोर्टियम ऑफ द एनएलयू के साथ जुड़े हुए हैं, जहां पर क्लैट देना, अगर आप क्लैट देते हो तो इन कॉलेजेस में आपका एडमिशन होना पॉसिबल हो सकता है। तो यहां पे जैसा आप बताइए कि ऑल ओवर इंडिया में अगर हम एग्जाम कंडक्ट कराएंगे केवल 14 से 15 पोस्ट के लिए तो कितना ज्यादा नुकसान होगा, कितना ज्यादा इररेलेवेंट होगा। तो यहां पर इस, और ये पॉसिबल भी नहीं हो सकता है केवल, तो इसी वजह से हमने एक मैंडेटरी लगाया कि अगर कोई, अ, पीएसयू के अंदर अप्लाई करना चाहता है तो 60% वाला तो अप्लाई कर ही सकता है। उसके लिए आपको अगर clat pg आपने क्लियर कर लिया तो आप अप्लाई कर दो, बात खत्म। इससे हमारे को वैकेंसी भी हमारी फुल हो जाएगी और जो बंदा इंटरेस्टेड होगा तो उसके लिए भी इजी रहेगा कि मेरे को एक नया एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना। और बाकी अगर कोई clat pg अपना फॉर्म भरता है तो उसके लिए तो एलएलएम करने के लिए रास्ते खुले हैं ना, अगर कोई को इंटरेस्टेड नहीं है, बात खत्म। तो इसीलिए ये सिंपल हमने सॉल्यूशन यहाँ पे बनाया था। तो डिवीजन बेंच ने जो सॉलिसिटर जनरल के द्वारा ये सारे के सारे चैलेंजेस, अ, बताए गए थे उनको एक्सेप्ट करा और ये बोला कि यहां पर केरला हाईकोर्ट ने यहाँ पे अपहेल्ड कर दिया जितनी भी कंडीशंस हैं, अ, एक एप्लीकेंट को अपने law officer, अ, की पीएसयू के अंदर वैकेंसी लेने के लिए for the post of assistant law officer at national thermal power corporation NTPC, तो वो जो है क्लियर, मतलब उसके लिए आपको क्लियर करना पड़ेगा क्लैट, अ, सी एल ए टी, यानी कि common law admission test post graduation वाला। ये मैंडेटरी है, जो मैंने आपको हेडिंग बताई थी कि clat pg is mandatory for all, for all law students और लॉ ग्रेजुएट्स जो अपना law officer की पोस्ट पीएसयू के अंदर लेना चाहते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आपको जो है पॉइंट पूरा का पूरा क्लियर हो गया होगा। आपका कोई भी डाउट आता है तो कमेंट बॉक्स में अपना डाउट बता दीजिएगा और साथ में वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।